अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें डंगल प्ले अब चलो दिव्यम, हम तुमारे कमरे में सोहेंगे कमरे में तो हमारे सारे कप्णे बाहर पड़े हुए अगर बड़ी दादी ने देख लिया तो चलो बेटा, आउ कली बेटा, तुम्हें पता है न, हमारा कमरा कहा है? तो तुम जाओ हमारे कमरे में, हम आते हैं जाओ हमारे कमरे में इस समय नहीं जा सकती इस समय उने नहीं पता चलना चाहिए कुछ नहीं पता चलना है जी, क्या करूँ, क्या करूँ आप नहीं जा सकती है, क्यों? और तुम हमारे सामने के हवाईजाज जैसे पंख लगा के क्या खड़ी होटो? जी, मैं वह यह कह रही थी के आपको हल्दी वाला दूद, हाँ हल्दी वाला दूद, पीजे ना आप तूटी होई नेंद है ना वह फिर से जुड़ जाएगी और आप ऐसी बढ़िया नेंद सोएंगी क्या मजा आएगा, सच्छी महारे घर में क्या बढ़िया हल्दी वाला दूद बनता है क्यो भई हाँ आप बढ़ाजी हम अमना किलाते हैं हाँ के लिए हल्दी वाला दूद है बढ़ी आसा करमा करम तोट लास हाँ क्या हम गणोनों मिलके पिएंगे दातिक, दांसे तिफिम जी तिफिम जी आफ क्या कर रहे, जल्दी जल्दी कपडे अंदर रख नहीं छोड़ी ए सब तुम क्या कर रहे हो रादिका? क्या कीया मैंने? अच्चे से तेह कही हो वे कपडे तुम सब कराब कर रहे हो सुर्ई दिवंजी लेकिन इस वकश्फिक्ट होने की कोई जरूरत नहीं है वकश्फिक सी काम करने का समय नहीं है हमारे पास अब आप जाए जल्दी-जल्दी कप्टे लेकर आईए दिवंजी प्लीज़ जाएए ना जाएए अरे हमें कोई दूद नहीं पीला हमें नीन दा रही है हम सोने जा रहे है अरे तुम दोनों क्या शकल बना रही हो चलो मेरे साथ अरे चुपकर तुझे आज ही काम जाद आ रहा है चल मेरे साथ जिजी जल्दी जल्दी किजिए बड़ी दादी आगी न तो आप पता जाएगी मुझे ना ये सब नाटक करना बिलकुल अच्छा नहीं लग रहा है रादिका सॉरी पन कीजिए अरे मुन्ना तुझ यहां खड़ा मुस्करा क्यों रहा है वो बड़ी दादी आप पहली बार मेरी कमरे में आ रहे थी ना और वो कमरा एकदम इससे मुझे लगा तो मैं साफ सफाई करने आगया चीजे सारी यहां मा विखरी भी पड़ी थी तेरा कमरा और गंदा ऐसा तो हुई नहीं सकता मनना वो चुपा रहा है क्या मैं नहीं बड़ी दादी क्या ही छुपाऊंगा कुछ थी चुपाने के लिए यह तुम पानी की तरह साफ अईसे बिटा हमने कभी ठीक से तेरा कमरा देखा नहीं था अच्छा पर बहुत अच्छा है सुंदर है आँ बहुत सुंदर है अरे तुम तीनों ऐसे त्रीमूर्थी की तरह क्यों चुपके हुए हो क्योंकि बुआजी आपको आज मुन्ना के कमरे में देखे बहुत अच्छा लग रहा है अब बुआजी आप क्या देख रहे हो आप क्या दूड़ रहे हो तुम रब को छुपा रहे हो हमसे नयंग भला क्या दूंकि नयंग । तुम आपका रहे हो अटे है मंद और शॉतों फिई President मौर्क गी बणा नहीं पियेंगे सो पीछब लिजे मौमी जी भुजी को नहीं पीना है जो रिख़े में आपके एंठ्म गुड़ खां गुड़ नहीं गुड़ नाइद हा गुड़ नहीं टाइज hard मुना सोजा बिटा हाँ हाँ बड़ीजादी आप सोजाँ आप सोजाँ ना आज तो पाल पाल बचे हाँ वो सब कुछ तो ठीक है मम्मी जी पर ये राधिका सोईगी कहा राधिका आज तुम मेरे साथ मेरे पलंग पर सो जाना नहीं नहीं दादी जी अगर हम आपके साथ आपके पलंग पर सोएंगे तो आपको जगा कंपड जाएगी और आप अराम से सो नहीं पाएंगी कविता अब हमारी फिक्र मत कीजे हम हॉल के सोफे पर अराम से सो जाएंगे बस आज रात की तो बात है रादिका, मुझे माफ कर दो जिजी की वज़ा से तुम्हें कितने कष्ट जहिलने पड़ रहा है माफ ही किस बात की दादी जी अपनों की खुशी के लिए मिला गष्ट भीना आशरवाद होता है जी तेरा अच्छा, मैं तुम्हारे लिए कंबल लेकर आते जी बड़ी दादी तो सो भी गए पता नहीं रादी का कहां सो रही है एक बार जा कर देख गया था हूं जी तुम यह सोफे पर कैसे सो पाओगी? दफिम जी, हम सो जाएंगे, आप चिंता मत करिये तुम एक काम करो, मैं गोलु भेया से बात करता हूं उनको बोलता हूं कि वो जाएं किसी और कमरे में जाके सो जाएं और तुम जाके उनके कमरे में सो जाएं नहीं नहीं, दफिम जी, इसकी कोई जरूरत नहीं है पेली हमारी वज़े से कली जी जो है, वो माजी के कमरे में सो रही है और पड़ी दादी आपके कमरे में, कोलु भेयों को परशान मत कीजे हम यहां सो जाएंगे कूलर को देख नहीं सकती थी एक बाराते का तुम हमें अच्छे से आदे कि हमने नल बन कर दिया था, पता नहीं कैसे पता होना चाहिए ना किसी और गैस्ट्रूम में जाकर सो जाती, तुम यहां क्या हम भी तो यही कह रहे है, यह यहां क्यों क्यों जाएंगे